बगवान ने प्रकर्ती ने हमको जो बहुत सारी चमतकारिक चीज़ें उपलब्द कराई हैं भगवान ने या प्रकर्ती ने उन में से एक चमतकारी चीज़ वो बोलते हैं गाये हैं बागवत्टी जी कहते हैं कि भगवान ने और प्रकर्ती ने जितनी चमतकारी चीज़ें हमें उपलब्द कराई हैं उसमें एक है गाये और गोमूत्र के बारे में वो बहुत बखान करते हैं बखान शबद आप समस्कें खूब प्रशंसा करना वो कहते हैं कि ये गाय का मूत्र अद्वुत है अद्वुत है मतलब वो ये कहते हैं कि वात पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है कफ पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है और पित के रोगों को भी खतम करने की शक्ति है कुछ आयुरोवेदिक आउशदियों के साथ वात और कफ को तो ये अकेला ही खतम कर देता है पित को खतम करने के लिए इसमें कुछ आउशदियां मिलानी पड़ती है लेकिन वो कहते हैं कि जीवन में तीन तरह के जो जितने रोग हैं वात पित कफ इनकी कुल संख्या मैंने आपको सबसे पहले दिन बोली थी 148 रोग हैं लगबग भारत में दुनिया की बात नहीं कर रहा हूं सिर्फ बारत तो भारत में वात पित कफ के कुल 148 रोग हैं पागवट्टी जी कहते हैं हर रोग को खतम करने की शक्ति अकेली अगर किसी एक वस्तू में है तो ये गोमूत्र मेथी का दाना वात को कम करेगा कफ को कम करेगा पित को खतम नहीं कर सकता पित को कई बार बढ़ा देता कई लोगों को ये महसूस होगा मेथी दाना खाएं तो जलन ज्यादा होती है गैस बनती है मूँ सूख जाता है तो आप समझ लो पित बढ़क गया आपका तो उन लोगों के लिए तकलीफ है लेकिन वो कहते हैं कि ये गोमूत्रे का ऐसी चीज है जो वात पित कफ तीनों को सम में लाने के लिए सबसे ज़्यादा मदद करता है अब ये तो उन्होंने लिख दिया साड़े तीन हजार साल पहले तो जरूर कुछ observation किये होंगे हमको इस पर भरोसा कम होता था जब ये बात मैंने पहली बार पढ़ी तो भरोसा कम होता था कि क्या अद्वुत चीज बता रहे हैं वो वाद पितकफ तीनों को एक साथ सम्में ला सकता है थोड़ा सा मामूली हेर फेर करना पड़ेगा पितके रोगियों के लिए बाकी के लिए तो कुछ नहीं करना तो फिर हम लोगों को जब शक हुआ कि शायद ये इतना असरकारी नह तो कुछ वेग्यानिक और डॉक्टरों ने मिलकर का करके देख लो बागबटी जी कह रहे हैं तो हो सकता है जरूर इसमें कुछ गंबीर बात हो करके देख तो जब करके देखना शुरू किया तो पिछले लगबग 5-6 वर्षों में गोमूत्र पर हजारों परिक्षन किये ह सबसे पहले तो उसका हमने केमिकल एनलेसिस कराया कि आखिर गोमूत्र है क्या तो सबसे ज़्यादा उसमें पानी के अलावा क्या है तो पता चला पानी के अलावा उसमें कैलशियम है तो पता चला पानी के अलावा उसमें सलफर है पानी के अलावा उसमें आईरन है पानी क के अलावा उसमें ऐसे जीवन के अठारे सुक्ष्म पोशक्तत्व हैं जो शरीर को बहुत ही उपयोगी है पानी तो है इगो मूत्र में आपके भी मूत्र में पानी है लेकिन पानी के अलावा उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो आपके मूत्र में नहीं है मनुष्य मूत्र में न अब मैं आपको पहले दिन की बात याद करा रहा हूँ, ये 18 सुक्षुम पोशक तब तो एक साथ अगर किसी चीज में है तो मिट्टी में है, मिट्टी, खेत की मिट्टी, और दूसरी अगर किसी चीज में एक साथ हैं, तो गाए के मूत्र में, दूसरी कोई भी चीज में आप जरूर कर सकते हैं ये जो संपूर घटक वाली एक पएपदार्त है या द्रव्य पदार्त है इसके बारे में वो कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है चमत कारिक है तो हम वो लगा के करके देख लो तो इसका पहले हम लोगों ने केमिकल एनेलिसिस कराया एक लेबोरेटरी म गाय का मूतर डिब्बे में भरके दिया शीशी में भरके कि जरा देखो इसमें क्या है तो छे महीने के बाद लगबग आठ महीने के बाद लखनव एक शहर है भारत का जिसका बड़ा नाम है बड़ा जिक्र है उत्तर प्रदेश की राजदानी है वहाँ पर एक बहुत बड पर औशदियों पर काम करने वाली ये सबसे बड़ी संस्था है तो इनके यहाँ सबसे पहला टेस्टिंग हुआ शीशी में भरा गोमूतर हमने दिया और तीन चार तरह के गोमूतर दिये एक तो वो जर्सी गाय होती है ना जर्सी गाय विदेशी गाय उसका भी दिया होलिस को खतम करने के लिए जितने घटक चाहिए वो सब गोमूतर में हैं सब के सब सब के सब अब जैसे मैं आपको नाम लेके कहूं आपको तवचा का कोई भी रोग हो गया कोई भी रोग हो गया तो इसका मानिया आपके शरीर में एक घटक कम हुआ गटकों की कमी से ही रोग होत ये हे बात अब गाएके मूत्र में भरपूर मात्रा में है सलफर भरपूर तो हम लोगों ने क्या किया किए तवचा रोग वालों को उकठा करके सलफर चाहिए तो सलफर हम चाहें तो हूमियोपैती में दे चाहते थे उनको सकता था, हमने ना हूमेोपेथИ में दिया ना आयरुवेथ में दिया उनको का भई गोमूत्र में सलफर है और आपको सलफर की जरूरत है तो आप पी के देख लो तो उन में से कुछ ने पिया, कुछ ने नहीं पिया कुछ को लगा कि कैसे पी एंए इसमें बगएरा बगएरा बहुत सारी तकलिफे हैं वो एक आदमी तो मुझे कहता था राजी भाई इतनी बास आती है कैसे पी सकता हूँ और वो रोज एक बोतल दारु पी लेता था गोमुत्र पीने में उसको बास आती थी तो मैं उसको समझाता था भाईया दारू की जो बास है उससे अच्छी तो ये है लेकिन वो माना ने खेर जिन लोगों ने पी लिया हमने देखा कि सवा महिने से ही उनके तवचा का रंग बदलना और उनका जो रोग है वो बदलना शुरू हुआ तीसरे महिने तक आते आते संपूर रोग थे और क्या-क्या रोग ठीक हुए सोराइसिस ठीक हुआ जो कभी ठीक नहीं होता आप जानते हैं एलोपेती वाले तो कहते हैं सुराइसिस ठीक ही नहीं होता, सुराइसिस के बारे में वो कहते हैं कि आदमी मरे तो ठीक होता है, ये भाशा है डॉक्टरों की, तो वो सुराइसिस ठीक हुआ, एक्जीमा तो इतने आसानी से ठीक हुआ, कि बहुत ही आसान, खुजली, खाज, दाद, सब तरह के तवचारों ठीक हुए, तो बात समझ में आई, कि बागवट्टी जी सही कहते हैं, फिर हमने इसका एक्सपरिमेंट गुटने दुखने वालों पे किया, गुटने दुखते हैं, कमर दुखते हैं, गुटने दुखते हैं, और देखा कि रिजल्ट बिलकुल सही है, पंदरे से बीस दिन में ही असर है, फिर हमने इसका प्रयोक कफ वालों पे किया, खासी है, सर्दी है, जुकाम है, बीस-बीस साल की खासी है, पच्चीस-पच्चीस साल की खासी है, अब आप जानते हैं, बीस-बीस साल की खासी ही तो दमाई ही हो जाती है, या तो टी-वी में बदल जाती है, तो उसमें देखा, तो इतना तीवर असर है इसका, कि अगर आप ट्यूबर कुलोसिस के किसी भी पेशेंट को सरकार का इलाज करा है, आप खुद कर लें ये एक्सपरिमेंट, मैं तो बीसियों बार कर चुका, सरकार का इलाज आप जानते हैं, एक गोलियां, डॉट्स की गोलियां, टी-वी के मरीजों को देते हैं, और कहते हम फरी में बांट रहें, तो एक आदमी को आप बोलो के डॉट्स खाएं, और इलाज कराएं, और दूसरा ऐसा ही आदमी पैरलल ले लो, जिसको टी-वी है, अस्थमा हैं, दमा, उसको को नहीं, तुम सिर्फ गोमूत्र पियो, और कुछ मत करो, फ्रेश, गोमूत्र माने फ्रेश, जो उता जाएं, तो आप देखेंगे, कि वो डॉट्स की गोली खाने वाले को, चार महिने से छे महिने लगेंगे, और ये गोमूत्र पीने वाले को, सवा महिने से दो महिना ही लगेगा, और ठीक होगा, और ये एक बार ठीक हुआ, गोमूत्र पीके, इसको दुबारा टीवी नहीं आएगी, क्योंकि गोमूत्र बीमारी ही ठीक नहीं करता, प्रतिरोधक शक्ति इतनी बढ़ा देता है, कि वो बीमारी भविश्य में दुबारा ना आए, तो समझ में आया कि बाग भुट जी तो कुछ मरीज जिनको डॉट्स दी जा रही है, नियमित रूप से टीवी के लिए वो आते हैं, उनको शीशी में भर भर के ये दे दिया, और ये नहीं कहा कि ये गोमूत्र, क्योंकि कहो तो खाएं नहीं और पियें नहीं, उनको कहा ये बहुत अच्छा सीरफ है, आप इसको पीते रहो, अब वो आते थे, शिकायत करते थे, कि ये कैसा सीरफ है, इसमें कुछ बास सी आती है, दूसरे सीरफ तो मीठे मीठे लगते हैं, कि भाई ये सीरफ दूसरे तरह का है, तो उनको बताएं तो पियें नहीं, और हमारा एक्सपरिमेंट हो नहीं, तो हमें तो करना का है, डॉट्स मनें उसके जो माइक्रो न्यूट्रेंट्स, उसके घटक, जो शरीर पर काम हो रहे हैं, गोमूत्र पीते ही, उनके काम करने की शक्ती 20 गुने से 40 गुनी बढ़ गई, डॉट्स तो काम करी रही है, लेकिन गोमूत्र के साथ जब डॉट्स दी गई, तो वही उनकी बीमारी जो 6 महिने में खतम होने वाली थी, वो 2 सवा 2 महिने में संपूर्ण जड़ से ठीक हो गई, फिर जब वो ठीक हो गई, तब उनको हमने बताया कि भाईया, वो शीशी में भरके जो दिया था, वो गोमूत्र था, तो तुरंत नाक चड़ गई उनके, ठीक हो ग लीजे इसको चड़ाना, गाय का मूत्र अद्भुत है, बहुत ही अद्भुत है, इसके हम एक्सपरिमेंट करते करते, 48 रोगों तक पहुंचे हैं आज, 48 डिसीज हैं, 48 रोग हैं, वात के, कफ के, पित के, तीनों के, जड़ से खतम होते हैं